Hello students, welcome to all of you on chemistry insights. तो आज मैं आप लोग के लिए एरर ऑफ measurement एक इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर के आया हूँ। ये यूनिट एंड Dimension का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इससे आपको, इस टॉपिक से आपको क्या होता है, नीट में बात करेंगे या फिर हम बात करेंगे जेई में, मीन्स आपका मेंस एडवांस दोनों में, है ना, इन सब में आपको क्वेश्चंस एवरी ईयर एक क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं। है बहुत ही आसान सा टॉपिक, बट है आपका ये इंपॉर्टेंट। मतलब आप यदि इस टॉपिक को नहीं पढ़ेंगे तो आप इसके क्वेश्चंस देख के काफ़ी ज़्यादा डर जाएंगे कि आपसे डेफिनेटली ये क्वेश्चन नहीं बनेगा। बट आपको मैं प्रॉमिस करता हूँ कि डेफिनेटली आपसे ये क्वेश्चन बनेगा। इसका एक एक क्वेश्चन आप बना पाएंगे। काफ़ी ईजी कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है। बस मैं जितना बताते जा रहा हूँ उसको ध्यान से देखिए, ठीक है। एंड जो भी कुछ एग्जांपल्स करा रहा हूँ, फिर आपको जो भी आपका PDF फाइल के रूप में मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स, बॉक्स में आपका मेंशन कर दूँगा क्वेश्चंस को, आप उसको यदि सॉल्व कर लेते हैं तो आपको कहीं से कोई दिक्कत नहीं आने वाला है इस टॉपिक में, ठीक है। तो आप लोग प्लीज़ नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को ताकि आपको रेगुलर अपडेट मिलते रहे वीडियो के, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देखिए एरर ऑफ measurement आपका है क्या, समझिए इस चीज़ को, इसको पूरा अच्छी तरह से हम लोग डिफाइन करके रखे हैं, ठीक है। The measuring is a, the measuring is a process of conservation, sorry comparison. मतलब क्या, किसी भी क्वांटिटी को आप क्या करते हैं, मेजर करते हैं, तो वो क्या होता है, जस्ट एक कंपैरिजन होता है। जैसे मान लीजिए आपका ये मार्कर का लेंथ, इस मार्कर का लेंथ कितना होगा, तो ये लेंथ क्या जस्ट एक कंपैरिजन है, कंपैरिजन है, ठीक है ना। कंपैरिजन कैसे आपका जी, तो हम लोग क्या करेंगे, इसको किसी स्केल से, अरे इंची टेप या किसी स्केल से क्या करें, इसको मेजर करेंगे, ठीक है ना, इसका कितना लेंथ है। तो ये, ये आपका क्या है ना, जस्ट एक कंपैरिजन है। और जब आप कंपैरिजन कर रहे हैं, है ना, तो क्या होगा, वो आपका क्या होगा, जो भी एक्चुअल वैल्यू होगा उससे डिफरेंट डिफरेंट हो सकता है, ठीक है। तो देखिए आपका क्या होगा, in spite our best effort, हम लोग कितना भी अच्छा क्यों नहीं हम लोग एफर्ट लगा दे, the measuring quantity is always somewhat different from its original value. जो भी कुछ मेजरिंग क्वांटिटी होगा जब का, वो आपका क्या होगा, जो ओरिजिनल वैल्यू होगा उससे हल्का सा डिफरेंट होगा ही, ठीक है ना, थोड़ा थोड़ा ना थोड़ा आपका क्या होगा डिफरेंस उसमें आएगा ही, ठीक है। <coughs> फिर देखिए, this difference is in the true value of the measuring quantity is called error in measurement. मतलब यही जो डिफरेंस आ रहा है ना आपका, जो डिफरेंस आ रहा है, जैसे आपका बाइक मान लीजिए एक्चुअली चल रहा है 50 किलोमीटर पर आवर से, बट उसमें जो आपका ओडोमीटर लगा हुआ है उसको मेजर कर रहा है कितना आपका जी, 49 किलोमीटर पर आवर से। मतलब कितना आपका हुआ, वो आपका ओडोमीटर क्या मेजर कर रहा है जब आपका 49 किलोमीटर पर आवर से, लेकिन बाइक एक्चुअली में चल रहा था कितना से, 50 से। तो error in measurement आपका कितना हो जाएगा जब का 1 किलोमीटर पर आवर का, मतलब 1 किलोमीटर पर आवर जो आपका हुआ एरर हो गया measurement करने में, ठीक है। तो इस तरह से आप कहीं भी कुछ भी आप रिलेट कर सकते हैं, वहाँ पे देख सकते हैं कि थोड़ा ना थोड़ा आपका क्या होता है, error in measurement होता ही है, है ना। तो वही आपका हो गया कि जो भी ट्रू वैल्यू को लोग मेजर कर रहे होंगे तो उसमें जो कुछ भी डिफरेंसेस आ रहा होगा ट्रू वैल्यू से, है ना, तो वो आपका क्या होगा, error in measurement होगा। चलिए ये आपका टॉपिक क्लियर हुआ। अब देखिए error in measurement है ना, ये आपका है। अब देखिए कितने तरीके का एरर होता है वो देखिए, तो एक होता है आपका absolute error, absolute error क्या होता है आपका जी, तो कुछ नहीं है, जो एक्चुअल वैल्यू है और आप क्या मेजर किए हैं, है ना, तो दोनों का डिफरेंस होगा वही आपका क्या होता है, एब्सोल्यूट वैल्यू होता है। जिससे अभी आपको बताया एक बाइक का एग्जांपल लेकर के बताया कि 50 किलोमीटर पर आवर सबका एक बाइक चल रहा है, ठीक है, और उसको हम लोग मेजर किए तो कितना 49 किलोमीटर पर आवर आया, मतलब एक किलोमीटर पर आवर का क्या डिफरेंस आया ना, तो यही एक किलोमीटर पर आवर आपका क्या होगा, absolute error होगा, ठीक है। तो कोई भी फिजिकल क्वांटिटी को मेजर कर रहे होंगे तो जो उसके ट्रू वैल्यू से जितना कम या ज़्यादा होता है वही आपका क्या होगा, उसका absolute error होगा। तो यहाँ पे देख लीजिए, it is the difference between true value and measured value, है ना। True value and measured value के बीच का जो डिफरेंसेस होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं जी, एब्सोल्यूट वैल्यू, ठीक है, absolute error. अब देखिए कोई हम लोग फिजिकल क्वांटिटी ले लिए, let of physical quantity is measured, कोई एक पार्टिकुलर फिजिकल क्वांटिटी को हम लोग क्या करने वाले हैं, मेजर करने वाले हैं। Let the measured value be A one A two A three dot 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 A N. अब मान लीजिए मेजर्ड वैल्यू आप किसी पार्टिकुलर फिजिकल क्वांटिटी को मेजर करने वाले हैं, तो मान लीजिए ए वन एक बार आप मेजर किए तो ए वन किए, दूसरी बार उसको मेजर करते हैं तो ए, ए टू किए, तीसरी बार अगर उसको करते हैं आप मेजर तो ए थ्री, और ऐसे करके यदि एन टाइम्स करते हैं तो एन टाइम्स आपका क्या होगा, अलग अलग वैल्यू आ रहा है। अरे थोड़ा बहुत का डिफरेंसेस होगा, बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस नहीं होगा, ठीक है ना। चलिए ऐसा कुछ आया। अब यहाँ पे देखिए इन सब आपका जो मेजर्ड वैल्यू था उसका अर्थमेटिक मीन निकाल देंगे। तो अर्थमेटिक मीन निकाल दिए सबको, अर्थमेटिक मीन निकालने आता है ना आपका, जितना भी क्वांटिटी होता है सबको ऐड करके और नंबर ऑफ क्वांटिटी से डिवाइड कर देते हैं, ठीक है। तो आपका ए वन ए टू ऐसे ऐसे करके आपका आया और एन से डिवाइड कर दिए, यही आपका ए एम आया। ए एम आपका क्या है, अर्थमेटिक मीन, और यही आपका क्या है, ट्रू वैल्यू है। यही आपका क्या है, ट्रू वैल्यू होगा। मतलब आपका सबका जो एवरेज निकालेंगे तो जो आपको आएगा वही आपका क्या होगा, ट्रू वैल्यू होगा। अब समझिए फर्स्ट टाइम जो हम लोग measurement किए थे, फर्स्ट टाइम जो measurement किए थे क्या आपका आया था जी, ए वन आया था। तो ए वन इस ए से कितना ज़्यादा या कम होगा, है ना, कितना ज़्यादा, मतलब इस दोनों के बीच में कितना का डिफरेंसेस होगा। उसी तरह A two and A M के बीच में कितना का डिफरेंसेस होगा, A three and A M के बीच में कितना का डिफरेंसेस होगा, ए एन और ए एम के बीच में कितना का डिफरेंस होगा। जो आपका डिफरेंसेस आएगा वही आपका क्या होगा, absolute error होगा। तो मैं इसको इरेज करके एंड then फिर लिख देता हूँ, ठीक है। अब तो absolute error की बात करते हैं तो देखिए तो आपका क्या होगा, जैसे फर्स्ट टाइम जो measurement किया तो आपका ए वन आया था, तो ए वन की measurement में कितना आपका होगा, तो A M minus A one, है ना। फिर देखिए आपका क्या होगा, ए टू जो हम लोग measurement किए थे तो उसमें कितना का डिफरेंसेस होगा, तो A M minus A two, है ना। ए थ्री जो मेजर किए थे कितना आपका डिफरेंसेस होगा जी आपका, A M minus A three, और इसी तरह करके आपका क्या होगा जी, ए एन जो हम लोग measurement किए थे तो वहाँ पे आपका क्या होगा, कितना आपका एरर होगा, वो आपका क्या हो जाएगा, A M minus A N. और ये सब है क्या जी आपका, ये सब जो आपका दे, दे रखा है डेल्टा करके, delta A one delta A two, ये सब आपका क्या है, एरर है, है ना। ये आपका क्या है, एरर है। कितना का एरर, मतलब ए वन में कितना का एरर आया है, है ना। तो ए वन में कितना का आपका डेल्टा ए वन का आया है, है ना। ए टू का जो मैं मतलब <coughs> उसी फिजिकल क्वांटिटी को जब measurement किए थे तो क्या आपका ए टू आया ना, तो ए टू जो आपका आया है तो वहाँ पे कितना का एरर आया था आपका क्या, डेल्टा ए टू। अब देखिए एक और चीज़ आपको बता देते हैं कि ये एरर जो हो सकता है, देखिए मे भी आपका क्या हो सकता है कि ए वन जो होगा इससे छोटा होगा, ए एम से छोटा होगा, जितना एक्चुअल वैल्यू था उससे आपका क्या होगा ए वन छोटा होगा, तो इसका वैल्यू पॉजिटिव देगा। हो सकता है कि आपका क्या होगा, ये छोटा पड़ जाएगा, ये बड़ा हो जाएगा तो उसका वैल्यू निगेटिव देगा। तो ये समझिए आपका ध्यान से कि एरर जो होगा ना आपका, error in measurement जो भी होगा तो वो प्लस या फिर माइनस दोनों में से किसी में भी आपका हो सकता है, ठीक है। दोनों में से आपका क्या होगा, किसी में भी हो सकता है। तो आप इस अकॉर्डिंग है ना, डेल्टा मतलब डेल्टा ए का, डेल्टा ए का साइन जो आपका होगा पॉजिटिव निगेटिव कुछ भी हो सकता है। तो आप इसके अकॉर्डिंग क्या कर सकते हैं जी, आप लिख सकते हैं A one equal to A M plus minus delta A one, क्योंकि इसका साइन आपका क्या हो सकता है, प्लस माइनस कुछ भी, अरे ये आपका पॉजिटिव निगेटिव कुछ भी हो सकता है, ठीक है। सिमिलरली आपका क्या होगा जी, आपका यदि आप ए टू लिखेंगे तो क्या लिखेंगे जी, ए एम और plus minus delta A two. और इसी तरह यदि आप क्या करते हैं ए एन लिखते हैं तो क्या लिखेंगे जी आपका, ए एम और plus minus delta A N, तो ऐसा लिख देंगे आप, ठीक है। तो ये आपका एक जनरल कॉन्सेप्ट हो गया absolute error का, ठीक है। तो आप लोग उसको नोट करिए, हम लोग नेक्स्ट प्रोसीड करते हैं, ठीक है। मीन एरर की, ये क्या होता है आपका, it is the arithmetic mean of magnitude of absolute errors in all the measurement of the quantity, it is represented by delta A bar. समझिए इस चीज़ को, ये क्या होता है आपका, जितना भी आप absolute error निकाले थे पिछले, है ना, आ, मतलब, आ, जस्ट प्रीवियस वीडियो में आपका absolute error जो, जो भी निकाले थे आपका, उन सब का क्या करेंगे, मैग्नीट्यूड का अर्थमेटिक मीन निकालेंगे। मैग्नीट्यूड समझ रहे हैं ना, देखिए आपको अभी जस्ट बताए थे कि absolute error जो भी होगा उसके पास प्लस और निगेटिव, प्लस माइनस दोनों का दोनों साइन हो सकता है, ठीक है, दोनों में से कोई भी साइन हो सकता है। तो वहाँ पे हम लोग क्या करेंगे ना कि इसको मॉडुलस लगा देंगे। मॉडुलस लगाने से क्या होता है ना आपका, कि मॉडुलस लगाने से क्या होता है आपका कि ये बिल्कुल आपका क्या होगा ना, आ, इसका आपका जो भी वैल्यू आएगा वो पॉजिटिव वैल्यू आएगा, सब सबका सब पॉजिटिव वैल्यू आएगा। और अब इसका अर्थमेटिक मीन निकालेंगे तो अब जो आपका अर्थमेटिक मीन निकालने का जो वैल्यू आएगा वो आपका क्या आएगा, ये होगा means delta A bar, delta A bar. Hence any measurement can be written as, तो उस measurement को क्या लिख सकते हैं, A equal to A N plus minus ऐसा लिख सकते हैं, है ना, A, A equal to A N plus minus ऐसा लिख सकते हैं, डेल्टा ए बार, ठीक है। ये बात आपको समझ में आ गया। मतलब कोई भी आपका, मतलब इन सब में से जैसे A one A two A three, मतलब इन जनरल आपको लिखना होगा, इन जनरल कोई भी आपका पार्टिकुलर measurement, अ, बोलेंगे कि किस तरह का होगा आपका, पार्टिकुलर measurement में किस तरह का होगा, मीन्स आपका, आपका क्या होगा, पार्टिकुलर measurement जो कर रहे हैं उसमें मीन आपका मीन एरर क्या होगा, मीन एरर, तो मीन एरर आपका डेल्टा ए बार है। मतलब हम लोग ऐसा समझ सकते हैं कि लगभग आपका क्या होगा ना कि पार्टिकुलर नंबर आपका कुछ इस तरह का आ जाएगा, जो भी कुछ measurement करते हैं तो वही आपका पार्टिकुलर नंबर जो आपका होगा वो आ, <clears throat> ये आपका ए एम है, ठीक है ना। तो ए एम से, ए एम से प्लस माइनस साइन के साथ आपका इसको ऐड करना पड़ेगा, और ये आपका क्या है, मीन एरर है, मीन एरर है, ठीक है ना, आपका इस तरह का आ जाएगा। अब यहाँ से देखिए एनी measurement, तो आप इस अकॉर्डिंग आप समझ सकते हैं कि कोई भी measurement जो करते हैं तो या तो ए एम माइनस इतना हो सकता है, है ना, या फिर आपका A M plus delta A bar हो सकता है। समझ बात आ रही है ना आपका, कोई दिक्कत है? तो ये आपका इस और इसके बीच में आपका क्या करेगा, ये लाई करेगा, मतलब ये सबसे मिनिमम वैल्यू होगा और ये आपका क्या होगा, मैक्सिमम वैल्यू होगा, और इसके बीच में आपका क्या करेगा, ये आपका जो भी कुछ measurement करते हैं वो आपका लाई करेगा, ठीक है। तो ये भी आपका टॉपिक क्लियर हुआ, आपका मीन एरर आपको समझ में आ गया, ठीक है, जो भी कुछ, ठीक है। एनर्जी मिलता है, ये कॉमेंट आपका क्या होता है, एनर्जी मिलता है, ठीक है। चलिए तो चलिए अब हम बात करते हैं relative error की। relative error की देखिए relative error है क्या आपका, समझिए इस चीज़ को, बोल सकते हैं इट इज द, कुछ नहीं है आपका ये, it is the ratio of mean error and true value of the quantity, है ना। ये आपका क्या होता है ना, रिलेटिव, relative error जो होता है आपका, वो क्या होता है, mean error and true value, है ना, ट्रू वैल्यू, इसका आपका क्या होता है, रेशियो होता है। समझिए इस चीज़ को, relative error जो लिख रहे हैं तो relative error इक्वल टू आपका क्या हो जाएगा, डेल्टा ए बार अभी जो जस्ट निकाले थे और बाई ए एम, ठीक है ना। ये आपका delta A bar by A M, delta A bar आपका है क्या जी आपका, तो ये आपका है एवरेज, या बोल सकते हैं एवरेज, या फिर बोल सकते हैं एवरेज एरर, या फिर मीन एरर भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो मीन एरर और डिवाइडेड बाय आपका क्या होगा, ए एम, ये सबका ट्रू वैल्यू, ट्रू वैल्यू, है ना। यही आपका क्या है, relative error है, मतलब आपका ट्रू वैल्यू के रिस्पेक्ट में कितना आपका एरर आ रहा है वही आपका क्या होता है ना, relative error होता है, ठीक है। तो ये आप समझ में आ गया आपको। फिर नेक्स्ट देखिए आपका percentage error बोल सकते हैं, percentage error ये होगा आपका क्या जी, percentage error जो होता है ना, जब आप इसको एक्सप्रेस कर देंगे, आप इसको एक्सप्रेस कर देंगे, ठीक है ना, आप इसको एक्सप्रेस कर देंगे परसेंटेज में तो हो गया आपका percentage error. तो यहाँ से देख लीजिए आपका क्या होगा, when we express, when we express relative error in percent, then it is called, then it is called percent error, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं। मतलब आपका क्या होगा, delta, a, A bar by A M into hundred percent, यही तो आपका हो गया परसेंट एरर, ठीक है। तो बहुत ही छोटा छोटा टॉपिक था। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको इम्प्लीमेंट करेंगे कि जैसे आपका <coughs> किसी पार्टिकुलर <coughs> किसी पार्टिकुलर क्वांटिटी को हम लोग क्या कर रहे हैं, measurement कर रहे थे, तो क्या कुछ एरर आ रहा था, इस तरह का था। अब हम इसका कम, अ, इसका यूज करेंगे, इंप्लीमेंट करेंगे कि आपका जैसे दो फिजिकल क्वांटिटी आपका ऐड होगा तो ऐड होगा तो अब आपका क्या होगा, नेट एरर क्या मिलेगा। यदि दो फिजिकल क्वांटिटी आपका प्रोडक्ट में होगा तो नेट एरर क्या मिलेगा, यदि दो फिजिकल क्वांटिटी आपका सब्ट्रैक्शन में होगा तो नेट एरर क्या मिलेगा, यदि दो फिजिकल क्वांटिटी डिवीजन में आपका होगा तो नेट एरर क्या मिलेगा, यदि दो फिजिकल क्वांटिटी डिवीजन में होगा और उसकी पावर में कुछ आपका होगा तो वहाँ पे आपका क्या होगा, एरर क्या मिलेगा। तो उन सब चीज़ पे क्या है, यहाँ पे देखिए उसका इंप्लीमेंटेशन करेंगे। यहाँ पे देखिए आपका क्या है, प्रोपेगेशन इन एरर, मतलब जैसे, आ, दो फिजिकल क्वांटिटी आपका ऐड में रहेगा, सब्ट्रैक्ट में रहेगा, है ना, मल्टीप्लाई में रहेगा, तो वहाँ पे क्या आपका एरर होगा, किस तरह से एरर निकालेंगे, वो सब लोग देखेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट हम लोग केस लिए आपका error in sum of the quantities. यदि आपका दो फिजिकल क्वांटिटीज ऐड में होगा, है ना, तो वहाँ पे आपका क्या होगा, नेट एरर क्या निकलेगा, वो कैसे निकालेंगे। सपोज आपका x इक्वल टू क्या है, ए प्लस बी है, है ना, लेट कर लेते हैं कि x इक्वल टू आपका क्या होगा, ए प्लस बी होगा। तो यहाँ से देखिए आपका डेल्टा ए जो होगा वो क्या होगा, absolute error in ए होगा, है ना। डेल्टा बी जो आपका होगा वो absolute error in बी होगा। डेल्टा एक्स जो होगा वो absolute error in एक्स होगा। मतलब ए बी, मतलब ए में आपका क्या होगा एरर, absolute error आपका क्या होगा, डेल्टा ए होगा। यहाँ आपका इसका कितना आपका होगा, डेल्टा बी होगा, या इसका कितना आपका होगा जी, डेल्टा एक्स होगा, ठीक है। तो यहाँ से आप बोल सकते हैं कि delta x equal to plus minus delta E, delta A और प्लस डेल्टा बी, ठीक है। इस तरह से बोल, बोल सकते हैं। मीन्स आपका नेट एरर जो आपको आएगा, नेट एरर जो आएगा तो इसमें भी एरर होगा, है ना, इसमें भी एरर होगा, तो दोनों को ऐड करेंगे ना। अरे मान लीजिए आपका क्या होगा कि इसको हम लोग काउंट कर रहे हैं, अरे ये आपका कोई फिजिकल क्वांटिटी है, जैसे लेंथ ही हो गया, तो measurement किए तो होना था मान लीजिए 20 और ये आपका आ गया 22, तो इसमें 2 का एरर आया और इसमें मान लेते हैं कि 3 का एरर आया, तो नेट आपका जो एक्चुअल वैल्यू जो इसमें आता वो कितना का आता आपका जी, 5 का एरर आता। अरे समझिए इस चीज़ को, जैसे मान लीजिए आपका इसका ट्रू वैल्यू, ए का ट्रू वैल्यू मान लीजिए 20 है, है ना, और इसका, इसका ट्रू वैल्यू मान लीजिए 30 है, तो होना चाहिए था 50 जी, 50 होना चाहिए था, लेकिन आप जो ए का जो वैल्यू measurement किए हैं वो 20 नहीं, वो 22 आया, है ना। बी का जो वैल्यू आप measurement किए हैं वो आपका 30 नहीं, वो मान लेते हैं हम लोग को कितना आपका आया जी कि ये 31 आया, तो नेट आपको कितना हो गया जी आपका 53 हो गया। तो यहाँ से देखिए तो क्या आपका जी ये जो आपका निकला है 53 वो क्या एक्स का वैल्यू है, तो कितना आपका डिफरेंसेस है, आना चाहिए था कितना 50 आना चाहिए था, लेकिन आपका मिला कितना जी 53 ना, मतलब 3 का डिफरेंस आ गया ना। वही आपका कहने का सेंस हो गया कि अगर आपका क्या होगा, ए में measurement होगा, सॉरी ए एम ए में आपका एरर होगा, बी में भी एरर होगा, तो वहाँ पे जो नेट एरर की बात करेंगे एक्स में, तो वो क्या होगा ना, दोनों के एरर का ऐड हो जाएगा। मतलब यहाँ पे देखिए एरर जो आपका आया एक्स के measurement होगा क्या, delta x equal to plus minus delta A plus delta B, यही आपका हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से देखिए maximum absolute error in x आपका निकल के आ गया, ठीक है। आपको कोई डाउट है, ये आपका समझ में आ गया। आप बात करेंगे हम लोग percentage in error, percentage error in x की बात करते हैं, तो बिल्कुल क्या होगा, वही होगा जो absolute error आया था, है ना, सॉरी मैक्सिमम absolute error आया था आपका, उसमें क्या करेंगे ना आपका ए प्लस बी से डिवाइड दे देंगे, तो वही आपका क्या होगा इंटू हंड्रेड परसेंट कर देंगे, तो यही परसेंटेज इन एरर आ गया। अब यहाँ से देखिए सेम आपका सब्ट्रैक्शन में भी होगा, तो सब्ट्रैक्शन में बात करते हैं, सब्ट्रैक्शन, ठीक है। तो यहाँ से देखिए ए प्लस बी है ना, तो ए प्लस बी को ए माइनस बी लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे भी क्या आपका होगा, प्लस ही साइन होगा, क्योंकि ये एरर ये एरर तो नेट आपका एरर ही मिलेगा ना, सब्ट्रैक्ट एरर थोड़ा ना सब्ट्रैक्ट होता है, ठीक है ना। <coughs> तो यहाँ भी आपका क्या होगा, प्लस ही मिलेगा, तो प्लस आपका हो गया मैक्सिमम वैल्यू इन एरर, ठीक है, ये क्लियर है आपका। अब यहाँ पे हम बात करें तो यहाँ भी प्लस में ही, लेकिन यहाँ पे आपका क्या होगा, निगेटिव हो जाएगा। तो सब्ट्रैक्शन के लिए आपका क्या होगा, सेम आ गया, बस ए प्लस बी के प्लेस पे ए माइनस बी पुट कर देंगे तो आपका क्या मिल जाएगा, ठीक है ना। चलिए अब हम लोग बात करते हैं प्रोडक्ट के लिए बात करते हैं। देखिए error in product of quantities, product के रूप में मतलब मल्टीप्लाई के रूप में है, मतलब ए एंड बी के बीच में मल्टीप्लाई है। तो यहाँ से देखिए आपका यहाँ पे जो आ गया, आ गया आपका जी ये डेल्टा एक्स आएगा, वो क्या आपका आएगा जी, तो डेल्टा ए बाई ए, ठीक है ना, और डेल्टा बी बाई बी और प्लस, ठीक है। मतलब इसका निकाल देंगे हम लोग जी, इसका निकाल देंगे relative error delta A by A, और इसका भी निकाल देंगे relative error delta B by B, है ना। तो अब आपका क्या होगा, यहाँ जो हम कैलकुलेट करते हैं, यहाँ जो कैलकुलेट करेंगे जब का नेट एरर, तो डेल्टा एक्स इक्वल टू क्या आपका आ जाएगा, plus minus delta A by A plus delta B by B, ठीक है। यही आपका क्या हुआ, maximum value, maximum absolute value आपका आ गया। और अब यहाँ पे बात करेंगे तो ये फॉर्मूला नहीं होगा, वो क्या हो जाएगा आपका जी, percentage error जो होगा, तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ is equal to percentage error in x plus percentage error in, sorry x कह रहे हैं ए, मतलब दोनों के percentage error को क्या करेंगे हम लोग ऐड कर देंगे, तो वो आपका क्या हुआ, डिवीजन वाला आपका नेट एरर निकल करके। हम लोग नेक्स्ट देखते हैं आपका error in division of the quantity, मतलब दो क्वांटिटी का डिवीजन है तो वहाँ पे एरर कैसे निकालेंगे। तो लेट कर लेते हैं ऐसा कि आपका x equal to A by B है, है ना, और यहाँ पे delta A equal to absolute error in A है, delta B equal to absolute error in B है, delta x equal to absolute error in x है, है ना, ऐसा कुछ है आपका। डेल्टा एक्स बाई एक्स जो आपका होगा वो क्या होगा आपका जी, प्लस माइनस मतलब ये जो हो गया ना आपका maximum fractional error in A, sorry in X, ठीक है, ये जस्ट लाइक आपका बिल्कुल उसमें जैसे निकाले हैं, उसमें जैसे कैलकुलेट किए हैं मल्टीप्लिकेशन वाले में कि दो नंबर का, दो क्वांटिटी का आपका जब मल्टीप्लिकेशन है तो वहाँ पे जो निकालेंगे तो वहाँ पे भी मैक्सिमम फ्रैक्शनल एरर निकलेगा आपका, तो मैक्सिमम फ्रैक्शनल एरर यहाँ भी निकालेंगे तो सेम होगा, बिल्कुल जैसा वहाँ था वैसा ही आपका यहाँ होगा। percentage error की बात करें तो बिल्कुल आपका क्या होगा, वही होगा जो आपका मल्टीप्लिकेशन में था वही आपका डिवीजन में होगा। लेकिन अब हम बात करेंगे अगर, अगर ऐसा कुछ बात करते हैं, फोर्थ नंबर का बात कर लेते हैं, एरर इन, देख लीजिए ऐसा x इक्वल टू क्या है आपका ए बाई बी, ए का पावर एन और बी का पावर एम, ऐसा कुछ है, मतलब पावर के रूप है। तो यहाँ पे समझिए इस, इस चीज़ को, वो भी आपका समझिए कि डेल्टा ए जो आपका होगा absolute error in ए होगा, इसके लिए भी यहाँ भी आपका क्या होगा, यहाँ भी आपका क्या होगा, डेल्टा बी जो आपका होगा वो क्या होगा आपका <clears throat> absolute error in B होगा, और डेल्टा एक्स आपका क्या होगा, एब्सोल्यूट एरर इन एक्स होगा, ठीक है। तो अब हम बात करेंगे, यहाँ पे बात करेंगे जी फ्रैक्शनल एरर की बात करेंगे, तो फ्रैक्शनल एरर जो आपका निकलेगा डेल्टा एक्स बाई एक्स जो निकलेगा तो क्या निकल के आएगा आपका जी, प्लस माइनस, है ना, एन से मल्टीप्लाई है ना, तो एन से किसमें मल्टीप्लाई में, ए में है, तो क्या करेंगे एन से क्या करेंगे हम लोग, इसको मल्टीप्लाई कर देंगे प्लस, है ना, एम से मल्टीप्लाई बी में है ना, तो क्या करेंगे हम लोग जी, एम से इसको मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, कोई दिक्कत है। तो यही आपका क्या हुआ जब का डेल्टा एक्स बाई एक्स जो हो गया आपका, ये मैक्सिमम फ्रैक्शनल एरर आ गया है, ठीक है। और अब हम उसी तरह बात करेंगे percentage error की बात करेंगे, तो देखिए percentage error जो आपका होगा यहाँ से वो कुछ नहीं है, एन इंटू, है ना, N into percentage error in X, sorry error in A, percentage error in A plus B में क्या आपका, बी का पावर आपका कितना है जी, एम है ना, तो क्या होगा आपका M into percentage error in B, है ना, कोई दिक्कत है। मतलब आपका percentage error ए में निकालना रहेगा, बी में निकालना, सॉरी percentage error आपका निकालना रहेगा पूरा इस एक्स में, तो यहाँ से क्या होगा, ए का कितना percentage error है उसमें आप एन से मल्टीप्लाई कर दो, है ना, बी का कितना percentage error है उसमें आप एम से मल्टीप्लाई कर दो, ये आपका हो जाएगा इस तरह से, ठीक है, क्लियर है ना यहाँ से। तो ये आपका क्या हुआ, क्लियर हो गया। अब यहाँ से क्या कर सकते हैं ना आप लोग, किसी भी तरह के क्वेश्चंस पे अटेम्प्ट ले सकते हैं, ठीक है। तो अब हम लोग मूव करते हैं क्वेश्चंस की ओर, ठीक है। तो चलिए आपके सामने रहा, ठीक है, आप लोग को डिस्प्ले पे क्वेश्चन दिख रहा होगा, ठीक है। इसका सॉल्यूशन एक्चुअली थोड़ा सा लंबा है, मतलब कैलकुलेटिव है, बहुत ज़्यादा कुछ ऐसा कॉन्सेप्ट इसमें नहीं है जिसके कारण कुछ उलझन आए, इसलिए मैं पहले बता दिया आपको, है ना, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा लिखना पड़ता है टाइम को रिड्यूस करने के लिए, ठीक है। आपसे सब कुछ डाटा दे रखा है कि कोई फिजिकल क्वान्टिटी को हम लोग measurement कर रहे हैं तो क्या कुछ आपका वैल्यू आ रहा है, तो उसका आपका निकालना है absolute error, जो कि मैं यहाँ पे निकाल के रखा हूँ। आपको पूछा जा रहा है आपका ये मीन एरर पूछा जाता है, मीन एरर निकाल के रखा हूँ, ठीक है।
relative error बोला जाए तो relative error भी निकाल के रखा हूँ एंड percentage error तो वो भी आप निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे समझिए कैसे हम लोग निकालेंगे। तो जो भी कुछ डाटा था दिया हुआ आप उसको सब उसको सबसे पहले क्या करेंगे, ऐड करके और उसका मीन वैल्यू निकालेंगे। तो देखिए जितना भी डाटा था आपका दिया हुआ, जो भी आपका डिस्प्ले में क्वेश्चन में डाटा दिख रहा होगा, सबको मैंने ऐड कर दिया और उसका मीन निकाल दिया, ठीक है। तो वो ए एम का वैल्यू आ गया जो आपका अप्रॉक्सीमेटली 1.33 आया। अब हम लोग absolute error निकालेंगे तो ए एम में से ईच क्वांटिटी को सब्ट्रैक्ट करते चले जाएंगे, तो 1.33 माइनस 1.29 तो ऐसे करके आपका आएगा। 1.33 माइनस 1.33 तो जीरो आएगा, 1.33 माइनस 1.34 तो आपका आ जाएगा, 1.33 माइनस 1.35 तो आपका आ जाएगा। सबको क्या क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे। तो सब्ट्रैक्ट करने के बाद जो भी वैल्यू आता है वो आपका क्या होगा, absolute error निकल करके आ जाएगा। तो जो भी कुछ डाटा यहाँ पे निकला है आपका वो सब का सब क्या है, absolute error है। अब हम बात करेंगे मीन एरर की बात करें तो मीन एरर में क्या होगा ना, जो भी कुछ absolute error है सबका मैग्नीट्यूड ले लेंगे, मतलब जो निगेटिव साइन में भी है ना तो उसको पॉजिटिव ले लेंगे वैल्यू, जैसा कि आपको वीडियो में बता चुके हैं, ठीक है। आपका मतलब जस्ट आप उसको पॉज करके बैक करके देखें तो आपको दिख जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से देखिए मीन एरर निकालेंगे यहाँ से, तो जीरो पॉइंट मतलब सबको ऐड करेंगे, तो सबको ऐड करने के बाद और एट से डिवाइड करके, क्योंकि ये आपका eight number of physical quantities है, ठीक है, सॉरी एट नंबर ऑफ आपका डिफरेंट मेजरमेंट्स है, तो उसको एट से डिवाइड करेंगे तो 0.02 आ रहा है। तो वो 0.02 आपका क्या हुआ, मीन एरर आ गया। आपको चाहिए relative error, तो relative error निकालने के लिए मीन एरर में आप <coughs> ए एम से डिवाइड करें, तो ए एम से डिवाइड करने के बाद आपका plus minus zero point zero one five आया। आपको चाहिए परसेंटेज, तो परसेंटेज के लिए क्या करेंगे, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ percentage error चाहिए तो क्या होगा, इसी का परसेंटेज निकाल देंगे, मतलब relative error का ही परसेंटेज के रूप में लिख देंगे। तो आप इसमें यदि हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आपका आ जाएगा जी, zero point zero one five को आप हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते हैं तो कितना आपका आ जाएगा, वन पॉइंट फाइव परसेंट, ठीक है। यही आपका क्या हुआ, आंसर हो जाएगा। तो यही आपका आंसर हो गया। तो बस एक मैं प्रॉब्लम बताया हूँ ताकि वीडियो का लेंथ काफ़ी ज़्यादा ना हो, ठीक है ना। आ, मैं कुछ क्वेश्चंस को पीडीएफ फाइल में आ, लगा दूंगा, ठीक है, वहाँ पे आप एग्जांपल्स भी देख सकते हैं, ठीक है। आपको नहीं समझ आएगा तो कोई दिक्कत नहीं, आप कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपका डाउट कौन कौन सा है, मैं वहाँ पे उसको आ, उससे रिलेटेड आपको वीडियो बना करके फिर आपके नेक्स्ट जो वीडियो रहेगा वो आपका डाउट सेशन का ही वीडियो रहेगा। मतलब जो भी कुछ आपका डाउट्स आता है आपको क्वेश्चन सॉल्व करने के दरमियान में, तो वो आपका डाउट्स ही क्या होगा, वीडियो सेशन में रहेगा, ठीक है। मतलब वीडियो नेक्स्ट वीडियो आपका डाउट सेशन ही रहेगा, तो वहाँ पे हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।